बिहार में शराबबंदी को लेकर एक बार फिर से सियासत शुरू हो गई है। हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा के नेता जीतन राम मांझी ने नीतीश कुमार पर जोरदार हमला बोला है। उन्होंने कहा है कि नीतीश कुमार 2005 से 2015 तक गांव-गांव घूमकर लाइसेंस बांट रहे थे, अब शराबबंदी का नाटक कर रहे हैं। ये तो वही बात हो गई, सौ चूहे खाकर बिल्ली चली हज को। बिहार में शराबबंदी को लेकर पूर्व मुख्यमंत्री जीतन राम मांझी ने नीतीश कुमार पर जोरदार हमला बोला है। उन्होंने शराबबंदी को खत्म करने का समर्थन करते हुए सीएम नीतीश कुमार और प्रशासन पर कई गंभीर आरोप लगाए हैं। उन्होंने कहा कि सौ चूहे खाकर बिल्ली हज को चली। पहले गांव में 2005 से 2015 तक गांव-गांव में शराब बेचने का लाइसेंस दे दिया और अब नाटक कर रहे हैं। ये सब अनुसूचित जाति को परेशान करने की साजिश है। जीतन राम मांझी ने कहा कि शराबबंदी के चलते सबसे अधिक अनुसूचित जाति के लोग परेशान हो रहे हैं। उन्होंने आगे कहा कि गरीब तबका के जो लोग हैं वो थकान मिटाने के लिए पाव भर पी लेते हैं, लेकिन इसके बाद पुलिस ब्रीथ एनालाइजर लगाकर इन्हें जेल के अंदर ढकेल देती है। अस्सी फीसदी निचले तबके के लोग इसमें फंसे हुए हैं। जीतन राम मांझी ने कहा कि पुलिस चालान दिखाती है तीन हजार रुपए का, लेकिन वास्तव में सात से आठ हजार रुपए जुर्माना ले लेती है। मजदूर तो पांच सौ रुपया कमाता है, वह कहां से जुर्माना भरेगा। जीतन राम मांझी ने कहा कि हम लोग दो हज़ार पच्चीस में अगर आए तो गुजरात मॉडल लागू करेंगे, नहीं तो सभी को पीने के लिए फ्री छोड़ देंगे। पहले भी तो यही था, पहले तो सब कुछ सही चल रहा था। शराबबंदी में जहरीली शराब पीकर लोग मर रहे हैं। उन्होंने कहा कि मौजूदा शराब नीति बिल्कुल ही दोषपूर्ण है। तो बिहार में एक बार फिर से शराबबंदी को लेकर के सियासत तेज हो गई है और इसे लेकर बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री जीतन राम मांझी का बड़ा बयान है कि अगर वो सत्ता में आते हैं, दो हज़ार पच्चीस में अगर उनकी सरकार बनती है तो शराब पीने के लिए लोगों को फ्री छोड़ देंगे। Darsh News में फिलहाल के लिए इतना ही। बने रहिए हमारे साथ देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए।